शादी का नाम आते ही दिमाग में आता है लंबा चौड़ा बुफे और शगुन के लिफाफे। शगुन वही सौ, पाँच सौ, हजार, दस हजार, इससे ज्यादा क्या, लेकिन इससे ज्यादा, बल्कि यूं कहें कि इससे कहीं ज्यादा दिया गया Haryana के Rewari में हुई एक शादी में। इस शादी में लड़की के मामा ने शगुन के तौर पर एक करोड़ एक लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपए कैश दिए।
एक करोड़ एक लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह।
अब मुझे तो बोलने में ही कंफ्यूजन हो गई, तो सोचिए शादी में नोट गिनने वालों का क्या हाल हुआ होगा। इधर तो मामा ने अपना फर्ज निभा दिया, लेकिन इससे देश भर के मामाओं के बीच काफी टेंशन का माहौल है। टेंशन इसलिए क्योंकि सोशल मीडिया पर मौजूद भांजे और भांजियां नई नई एक्सपेक्टेशंस और डिमांड लेकर कमेंट बॉक्स में उतर आए हैं। Rewari में हुई इस शादी का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है और लोग मजेदार कमेंट्स कर सीन सेट किए हुए हैं। एक लेडी ने लिखा, मेरा मामा कहाँ है, अभी ये वीडियो उन्हें भेजती हूँ। एक इंटरनेट यूजर ने खुद पर चुटकी लेते हुए लिखा, मेरे मामा मामी तो मुझे चाय तक नहीं पिलाते। बात यही नहीं रुकी, एक मामा के सताए शख्स ने तो कमेंट बॉक्स में पोल ही करवा दिया। इन्होंने कमेंट में लिखा, मेरे मामा तो मुझे एक रुपए नहीं देते और जिस जिस के मामा कंजूस है वो इस कमेंट को लाइक करें। बताइए जरा कितनी डेस्परेशन है। कमेंटबाजी का सिलसिला यही नहीं रुका। एक सोशल मीडिया यूजर ने तो इस मामा को धन का देवता बता दिया। इन्होंने लिखा, मामा कंस भी थे, मामा कृष्ण भी थे, लेकिन ये मामा कुबेर हैं। इन सब कमेंट्स के ऊपर था एक महा कमेंट, जिसमें एक यूजर ने बड़ी ही मजेदार डिमांड कर डाली। इन्होंने लिखा, कुछ दिन के लिए ये वाला मामा उधार दे देना। इस एक वीडियो ने ऐसी उथल-पुथल मचाई है कि इंटरनेट पर कमेंट्स की सुनामी आ गई है।